Hello, welcome to tech Sharmit. आज के सेशन में हम db2 sql का एक और फंक्शन कवर कर रहे हैं जो है greatest function. Greatest function क्या करता है, आप इसके थ्रू किसी भी पर्टिकुलर कॉलम्स के बीच में आइडेंटिफाई कर सकते हो कि दोनों कॉलम में से जो वैल्यूज स्टोर्ड हैं उनमें से ग्रेटेस्ट वैल्यू कौन सी है। ठीक है, इसको आप चाहो तो सिस IBM लाइब्रेरी के साथ में भी यूज़ कर सकते हो या फिर आपका नॉर्मल जो टेबल है वहाँ पे भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो इसको यूज़ कैसे करना है वो देखने के लिए मैं पहले आपको एक बार एक डेटा दिखा देता हूँ, फिर हम प्रोग्राम देखेंगे। तो डेटा के लिए मैंने यहाँ पे एक क्वेरी रन किया, select star from sharmit one, जो मेरे लाइब्रेरी का नेम है, स्लैश टेबल वन। ठीक है, अब आप यहाँ पे देखोगे दो तीन कॉलम ऐसे हैं जो न्यूमेरिक वैल्यू होल्ड कर रहे हैं। इवन यहाँ पे सारे कॉलम्स ही न्यूमेरिक वैल्यू को होल्ड कर रहे हैं। तो सपोज अभी के लिए हम ऐसा मान सकते हैं कि ये दो कॉलम ऐसे हैं जहाँ पे हमने कुछ वैल्यू स्टोर किया हुआ है, जैसे एज है और ईयर ऑफ एक्सपीरियंस है, ईयर ऑफ सर्विस है। तो हमें आइडेंटिफाई करना है कि दोनों में से मैक्सिमम कौन सा है, मतलब एज ज़्यादा है या ईयर ऑफ एक्सपीरियंस ज़्यादा है, है ना। ये ऑल्दो ये कॉलम आप जस्ट फॉर एग्जांपल के लिए मैंने ये दो कॉलम पिक किए हैं, है ना। आपके पास हो सकता है ऐसा हो कि सेल्स वन और सेल्स टू दो कॉलम हो, ठीक है, उन दोनों में से आपको आइडेंटिफाई करना कि किस कौन से सेल्स वन में ज़्यादा सेल हुई है या सेल्स टू में, ठीक है। एज और इसका कोई वैसे डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, बट मैं फिर भी आपको बता रहा हूँ कि अगर दो कॉलम है तो उनमें से ग्रेटेस्ट कैसे आइडेंटिफाई किया जा सकता है, ठीक है। तो ये हमारी रिक्वायरमेंट रहेगी। अब इसको यूज़ कैसे करेंगे तो वो sqlrpgle में देखते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या किया, सबसे पहले हम एक कांस्टेंट डिक्लेयर कर रहे हैं। इस कांस्टेंट को हम यूज़ करेंगे क्वेरी को वेरीफाई करने के लिए कि हमारी जो क्वेरी है वो प्रॉपरली एग्जीक्यूट हुई या नहीं हुई, ठीक है। फिर हमने एक न्यूमेरिक वेरिएबल बनाया हुआ है रिजल्ट नेम से, रिजल्ट जोन डेसिमल फोर है। इसमें हम क्या करेंगे, जो भी आउटपुट हमारे पास आएगा उसको स्टोर करेंगे। और फिर हमने क्या किया, कमिटमेंट को कमिट इक्वल्स स्टार नन पे सेट करके रखा है, जो हम बाय डिफॉल्ट हर sqlrpgle में रखते हैं, ठीक है। अगर आप कोई मॉडिफिकेशन नहीं कर रहे हो तो चाहे आप इसको स्किप भी कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में हमने यहाँ पे मेन क्वेरी को रन किया। तो मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, सेलेक्ट ग्रेटेस्ट, ये मेरा फंक्शन का नेम है। इसमें आप चाहो कितने भी वैल्यूज को पास कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे अभी हार्ड कोडेड वैल्यूज पास की है, टेन, फाइव, एट, फिफ्टीन, ट्वेल्व, ठीक है। तो ये क्या करेगा, इन सभी वैल्यूज में से ग्रेटेस्ट वैल्यू को फाइंड आउट करेगा और उसके आपको उसको आपके होस्ट वेरिएबल में स्टोर कर देगा जो है रिजल्ट। और ये कहाँ से आ रहा है, from sysibm dot system one से। तो क्लियर हुआ। यहाँ पे हम टेबल का यूज़ नहीं कर रहे, जो अभी हमने देखी थी वो टेबल का मैं आपको एक अलग से नॉर्मल db2 sql query पे बताऊंगा। बट अभी हम क्या कर रहे हैं, sysibm dot system one से greatest function का यूज़ कर रहे हैं और उसमें हमने कुछ हार्ड कोडेड वैल्यू पास करी है टेन, फाइव, एट, फिफ्टीन, ट्वेल्व। तो ये क्या करेगा, ये आइडेंटिफाई करेगा कि मैक्सिमम वैल्यू क्या है और फिर उसको स्टोर कर देगा आपके होस्ट वेरिएबल रिजल्ट के अंदर, ठीक है। तो जैसे ही ये क्वेरी एग्जीक्यूट हो जाएगी फिर हम क्वेरी को वेरीफाई करेंगे कि sql स्टेट जो है वो sql state underscore valid आ रहा है या इनवैलिड आ रहा है। अगर वैलिड आ रहा है तो डिस्प्ले कर देंगे रिजल्ट को, और एल्स वाली कंडीशन में sql स्टेट को प्रिंट करेंगे जिससे कि हम आइडेंटिफाई कर पाएँ कि क्या एरर था।
और साथ में एक एरर मैसेज भी देंगे, query ended with an error, और I N L R को ऑन कर देंगे। ठीक, क्लियर। तो इसको करते हैं अभी कंपाइल और कॉल करते हैं। तो क्या आउटपुट आ रहा है यहाँ पे 15। तो अगर आप वैल्यूज़ वापस से चेक करोगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ मैक्सिमम वैल्यूज जो थी हमारे पास 15 ही थी, ठीक है। तो इस तरह से एक, एक तो ये हो गया कि आपके पास ऐसे कुछ रैंडम वैल्यूज़ हैं, न्यूमेरिक वैल्यूज़, उसको आपको आइडेंटिफाई करना है कि वो मैक्सिमम उनमें से कौन सी है। अभी तो ये कुछ ही वैल्यूज़ है, बट हो सकता है आपके पास ये कुछ वेरिएबल्स में आ रहा हो आपके पास डेटा, जहाँ पे आपको वैल्यू वैसे विजिबल नहीं हो, वेरिएबल में आ रही हो, तो उस वेरिएबल्स के थ्रू भी आप आइडेंटिफाई करवा सकते हो। अब देखते हैं कि इसको हमने जो टेबल पे यूज़ किया वो कैसे यूज़ किया। तो टेबल में जस्ट मैंने आपको बताया अभी कि एज और ईयर ऑफ सर्विस का ऐसे कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, बट फिर भी अगर आपको इस तरह से कोई कॉलम है, जैसे मान लीजिए दो कॉलम है, एक में हमने सेल, सेल्स ऑफ 2023 रखा है, एक में सेल्स ऑफ 2022 रखा है, ठीक है। अब बाकी डेटा आप समझ लो कि इस तरह से ही है, तो हमें आइडेंटिफाई करना है कि कौन से ईयर में सेल ज़्यादा हुआ था, ठीक है। तो उस केस में हम कैसे इसको यूज़ करेंगे, आपको यहाँ पे मैं एक ऑलरेडी रन जो क्वेरी है वो दिखा देता हूँ जहाँ पे हम इसका यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ ठीक है, मैं इसको रिट्रीव करता हूँ ग्रेटेस्ट, या हम वापस से लिखते हैं क्वेरी को सेलेक्ट स्टार फ्रॉम, इसको यहाँ से रिट्रीव करते हैं एफ नाइन से, यहाँ पे एफ फोर लेंगे, सेलेक्ट फील्ड्स में एफ फोर लेंगे, एज और ईयर ऑफ, अभी एग्जांपल के लिए मैं ये दो कॉलम ले रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे हम कर देते हैं ग्रेटेस्ट, ग्रेटेस्ट और पैरेंथेसिस लगा देते हैं इन दोनों कॉलम के लिए। तो ये क्या करेगा, इन दोनों कॉलम में चेक करेगा कि मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है, उसको प्रिंट कर देगा। तो यहाँ पे ग्रेटेस्ट वैल्यू क्या आ रही है, 35, 28, 40, 45, 32, 35। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर हम उसका नॉर्मल डेटा देखें तो वहाँ पे एज वाला जो कॉलम है उसी में डेटा ज़्यादा है, इसलिए मैक्सिमम ये दिखा रहा है, ठीक है। इसकी जगह अगर हम ये वाला डाल दें मंथली सैलरी दूसरा कॉलम एज की जगह पे, तो देखते हैं क्या आउटपुट आएगा। तो यहाँ पे मैंने इसको रिट्रीव किया यहाँ से और इस जगह पे अब एज की जगह ये वाला डाल दिया। अब एंटर करते हैं तो देखो ग्रेटेस्ट ये वाला आ रहा है, क्योंकि हमारी जो मंथली सैलरी वाला कॉलम है उसमें डेटा अब ज़्यादा है और मैक्सिमम डे, मैक्सिमम डेटा उसके अंदर होल्ड हो रहा है, तो इसलिए हमारा जो मैक्सिमम वैल्यू आई वो आई, ग्रेटेस्ट वैल्यू आई वो ये वाली पोर्शन की आई, ठीक है। तो इस तरह से हम greatest function की हेल्प से दो कॉलम में आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि दोनों कॉलम में से ग्रेटेस्ट वैल्यू जो है वो कौन सा कॉलम होल्ड कर रहा है, प्लस अगर आपके पास नॉर्मल कोई हार्ड कोडेड वैल्यूज़ है तो उसमें भी हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ग्रेटेस्ट वैल्यू किसमें कौन सी वैल्यू ग्रेटेस्ट है। तो इस सेशन के लिए इतना ही था। आई होप ये आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching tech Sharmit.